हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल online ITI पर। स्टूडेंट्स, mishra dhatu nigam limited यानी midhani, जो कि भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय की एक कंपनी है, यहां पर फिलहाल आईटीआई pass candidates के लिए परमानेंट जॉब वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। जी हाँ स्टूडेंट, परमानेंट जॉब आईटीआई के स्टूडेंट को इस वैकेंसी के द्वारा मिलने वाली है। और आज की इस वीडियो में हम आपको इसी नोटिफिकेशन की संपूर्ण जानकारी देने देने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि आप इसमें किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, क्या इस वैकेंसी के लिए योग्यताएं मांगी गई है, सारी जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी। तो स्टूडेंट्स, बिना देर किए शुरू करते हैं आज के वीडियो को और चलते हैं इस वैकेंसी के नोटिफिकेशन पर। तो स्टूडेंट, जैसा कि स्क्रीन पर आपको नोटिफिकेशन नजर आ रहा है, इसमें सबसे पहले ऊपर की ओर इस वैकेंसी में निकाली गई पोस्ट और उनकी संख्या की जानकारी दी गई है। यहां आप ध्यान दें, नौ कुल पोस्टें निकाली गई है। इसमें एक, दो और तीन, जो ऊपर से तीन जो पोस्टें ये आईटीआई वालों के लिए नहीं है, जबकि चार, पांच, छह, सात, ये जो चार पोस्टें हैं चार नंबर से लेकर सात नंबर तक की, ये केवल आईटीआई वाले कैंडिडेट्स के लिए निकाली गई है। एक एक करके मैं आपको बता देता हूं। चौथे नंबर पे जो पोस्ट है जूनियर ऑपरेटिव ट्रेनिंग यानी जेओटी एनडीटी ऑपरेटर, इसकी जो पोस्ट है इसके दो पद निकाले गए हैं और इसमें जो एज लिमिट बताई गई है वो तीस वर्ष निकाली गई है। अधिकतम तीस वर्ष तक की आयु के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। पांचवें नंबर पे पोस्ट जो है जेओटी फीटर कटिंग मशीन्स, इसकी एक पोस्ट निकाली गई है। इसके लिए अधिकतम आयु है पैंतीस वर्ष, जिसमें अनरिजर्व्ड पोस्टें हैं ये, ठीक है। छठे नंबर पे जेओटी टर्नर, जिसकी एक पोस्ट निकाली गई है, ये एक पोस्ट अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए है, कोई भी अप्लाई कर सकता है। इसकी जो अधिकतम उम्र सीमा है वो है तीस वर्ष। इसी तरीके से सातवें नंबर पे जेओटी फीटर ट्रेड की जो पोस्ट है इसके लिए भी एक पद निकाला गया है और ये एक पद है ईडब्ल्यूएस के लिए आरक्षित किया गया है। इसमें अधिकतम आयु सीमा जो बताई गई है वो तीस वर्ष बताई गई है। ये जो पोस्ट है ये डब्ल्यू जी सेकंड की आ, के वेज ग्रुप में निकाली गई है और इन जो पोस्ट में आईटीआई की जो ये पोस्ट है इनमें जो वेतन दिया जाएगा वो बीस हजार रुपये प्रतिमाह वेतन के पे स्केल पर दिया जाएगा और इसमें ईयरली सीटीसी रहेगा वो चार लाख साठ हजार रुपए रहेगा। ठीक है कैंडिडेट, ये तो बात हुई इस वैकेंसी के लिए पोस्ट की और आ, उनमें पदों की। अब इसमें मैं आपको बता देता हूं प्रत्येक पोस्ट के लिए क्या क्या योग्यताएं मांगी गई है। सबसे पहले आप देख सकते हैं junior operative trainee JOT NDT operator, जिसकी दो पोस्ट है। इसके लिए जो आवश्यक क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो है एसएससी यानी टेंथ और आईटीआई इलेक्ट्रिकल और या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में, ठीक है। तो दसवीं प्लस आईटीआई इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स में इसके लिए क्वालिफिकेशन मांगी गई है। साथ ही कैंडिडेट जो अप्लाई करना चाहता है उसे मिनिमम दो वर्ष का अनुभव होना चाहिए, इंडस्ट्रियल अनुभव, यानी किसी भी इंडस्ट्री में एज ए इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में कार्य करने का दो वर्ष का उसको अनुभव होना चाहिए, तभी वो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकता है। अगर बात करें पांचवें नंबर की पोस्ट यानी JOT fitter cutting machine, ठीक है, कटिंग मशीन, इसकी एक पोस्ट पर जो आवश्यक एलिजिबिलिटी है वो है टेंथ और आईटीआई फीटर ट्रेड में, ठीक है। इसके अलावा सात वर्ष की मिनिमम जो क्वालिफिकेशन का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है, ये होना चाहिए maintenance of cutting machine and hydraulic system, ठीक है। तो maintenance of cutting machine and hydraulic systems में सात वर्ष का अनुभव दसवीं प्लस आईटीआई के अलावा होना चाहिए जेओटी फीटर कटिंग मशीन में अप्लाई करने के लिए। अगर बात करें छठे नंबर की पोस्ट जेओटी टर्नर के लिए, इसमें एसएससी प्लस आईटीआई टर्नर, तो दसवीं और आईटीआई टर्नर ट्रेड में होने के साथ साथ दो वर्ष का इसमें भी अनुभव चाहिए turning operations and lathe machine पर काम करने का, ठीक है कैंडिडेट। तो इन वैकेंसीज में आपको अप्लाई करने के लिए अनुभव की आवश्यकता जरूर रहेगी, ठीक है। अगर बात करें सातवें नंबर की पोस्ट जेओटी फीटर ट्रेड में, जिसकी एक पोस्ट निकाली गई है, इसमें भी tenth plus ITI fitter trade में के अलावा दो वर्ष का अनुभव चाहिए मेंटेनेंस ऑफ मैकेनिकल इक्विपमेंट का। मैकेनिकल इक्विपमेंट के मेंटेनेंस में दो वर्ष का अनुभव इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए होना चाहिए, ठीक है कैंडिडेट्स। तो इस वैकेंसी के लिए आवश्यक योग्यता, उसमें अनुभव की जानकारी मैंने आपको दे दी है। आठवें नंबर की जो पोस्ट है सीनियर ऑपरेटिव ट्रेनी सिविल, इसकी जो एक पोस्ट निकाली गई है डिप्लोमा इंजीनियर के लिए निकाली गई, तो डिप्लोमा वाले कैंडिडेट जिनके 60% अपने डिप्लोमा में है और दो वर्ष का अनुभव है, वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले कैंडिडेट्स का रिटन टेस्ट लिया जाएगा। रिटन टेस्ट जो होगा वो ये सौ अंक का होगा, जिसका वेटेज सत्तर अंक होंगे, ठीक है। क्वालिफिकेशन के पंद्रह अंक दिए गए हैं और एक्सपीरियंस के पंद्रह अंक दिए गए हैं, ये दोनों चीजें मैं आपको नीचे बताऊंगा। इसके बाद कैंडिडेट्स का प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, जिसमें पास होने के बाद कैंडिडेट्स को फाइनल सेलेक्ट किया जाएगा। ये टोटल जो प्रोसेस रहेगा हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। किस तरीके से रहेगा मैं आपको बता दूंगा। जो रिटन टेस्ट होगा सौ मार्क्स का, ये नब्बे मिनट का होगा और इसके नो नेगेटिव मार्किंग, यानी बिना किसी नेगेटिव मार्किंग का ये टेस्ट होगा, ठीक है। इसमें मैंने आपको बताया था कि सौ अंक का वेटेज लिया जाएगा। इसके बाद जो क्वालिफिकेशन के पंद्रह अंक बताए गए थे, जिसमें से दस अंक जो है ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन के और दो मार्क्स एडिशनल रिलेवेंट क्वालिफिकेशन के बताए गए हैं। इस, इससे करके टोटल पंद्रह अंक क्वालिफिकेशन के रहेंगे। एक्सपीरियंस के अंकों की अगर बात करूं, जो पंद्रह अंक ऊपर यहाँ पे बताए गए हैं, एक्सपीरियंस के पंद्रह अंक में जो दस मार्क्स है ये मिनिमम एक्सपीरियंस की आ, आ, होने पर दिए जाएंगे और दो मार्क्स एडिशनल कोई सा भी आपको एक्सपीरियंस का रहेगा, मतलब जितने भी ईयर का आपको एडिशनल एक्सपीरियंस रहेगा उसके दो अंक और अतिरिक्त जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये पंद्रह पंद्रह अंक के एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशन आपके जुड़ जाएंगे और सत्तर अंक का वेटेज रिटन टेस्ट का लिया जाएगा। हंड्रेड मार्क्स का टोटल आपका ये एग्जाम होगा और इसी के आधार पर आपको सिलेक्ट किया जाएगा। जो सिलेक्शन प्रोसेस में जो शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट होंगे उनकी जो सूचनाएं हैं वो उनके जो ईमेल आईडी पर दी जाएगी और midhani की वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी, ठीक है। इसके बाद जो फाइनल आपका मैंने बताया था स्किल टेस्ट जो होगा उसके आधार पर फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा कैंडिडेट्स का। इस वैकेंसी के लिए अगर आवश्यक जनरल कंडीशंस की बात करें तो जनरल कंडीशंस में आप देख सकते हैं कि इस वैकेंसी के लिए ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एज, क्वालिफिकेशन और अनुभव जो काउंट होगा वो 23 नवंबर 2022 की डेट के अनुसार काउंट होगा, ठीक है। जो अपर एज लिमिट है उसमें आपको रिलैक्सेशन मिलेगा नियमानुसार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो नियम है S C S T O B C को रिलैक्सेशन दिया जाएगा, ठीक है। इस फॉर्म, इस वैकेंसी के लिए जो ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा वो 7 दिसंबर 2022 से तक भरा जाएगा, सॉरी इस फॉर्म को भरने की जो लास्ट डेट रहेगी वो 7 दिसंबर 2022 रहेगी, ठीक है। ये इस वैकेंसी के लिए के फॉर्म के लिए लास्ट डेट है, ठीक है। जो रिटन टेस्ट, प्रैक्टिकल टेस्ट ये होगा, ये इंग्लिश में होगा ओनली, ठीक है। आगे और इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूँ, जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो मैंने ऑलरेडी आपको बताने के लिए टिक कर ली थी, तो मैं उसी के अनुसार आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। जो notification है सिलेक्शन का प्रोसेस का सारा वो ऑफिशियल वेबसाइट जो midhani की है इसी पर होगा, तो इसको आप रेगुलर चेक करते रहें, ठीक है। और जो फाइनल सिलेक्शन पोस्टिंग कैंडिडेट्स की दी जाएगी वो भारत के किसी भी स्थान पर midhani के द्वारा दी जा सकती है, ठीक है। तो इसकी घोषणा आपको शुरू में करनी पड़ेगी कि आपको किसी प्रकार की कोई आपत्ति इसमें नहीं होगी, ठीक है। कैंडिडेट जो हैं, जो सीरियल नंबर 4 से लेकर 8 तक की पोस्ट वाले हैं, इनको सिलेक्शन होने के बाद एक वर्ष का जो पीरियड रहेगा वो एज ए ट्रेनिंग के रूप में अपना देना पड़ेगा, एक साल का पीरियड। इसके बाद जो उनको फाइनली फुल टाइम के लिए एम्प्लॉय कर लिया जाएगा, ठीक है। तो एक साल के लिए आपका जो एज ए ट्रेनिंग आपको वहां पर सेलेक्ट किया जाएगा और एक साल के दौरान आपको जो पेमेंट दिया जाएगा वो एज ए स्टाइपेंड वहां पर दिया जाएगा, ठीक है। एक साल के बाद आपको परमानेंट वहां पर कर लिया जाएगा। How to apply, apply किस तरीके से करना है? अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट्स आपको जो midhani की ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर जाना होगा। इसमें करियर वाले ऑप्शन पर जाने के बाद ई रिक्रूटमेंट का ऑप्शन है, वहां पर आपको सारी जानकारी अच्छे से पढ़ लेनी है और वहां पर अप्लाई आप कर सकते हैं, ठीक है। अप्लाई करने के लिए जो लिंक है ये 23 नवंबर 2012 से चालू होगा, जिसकी अंतिम तिथि 7 दिसंबर 2022 तक रहेगी। तो 7 दिसंबर 2022 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अप्लाई करने के दौरान आप अपनी वैलिड ईमेल आईडी और कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर दें, जिससे कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे, आप किसी भी इन्फॉर्मेशन से मिस ना हो। तो कैंडिडेट्स, उम्मीद है कि आपको इस वीडियो में दी गई सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी आपको किसी प्रकार का कंफ्यूजन है तो आपसे आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप इस वैकेंसी का notification डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसके notification को डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आपको आईटीआई से संबंधित हर जॉब notification सबसे पहले मिल सके। आप देख सकते हैं अभी फिलहाल वेस्टर्न सेंट्रल रेलवे में अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी निकली हुई है। इसके अलावा सेल में, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया में भी आईटीआई pass candidates के लिए परमानेंट जॉब का notification निकला हुआ है। सारी जानकारी मिलेगी आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर, जिसे सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं अगली इसी तरह की वीडियो में। Take care.